क्वालियर के सिरोल थाना इलाके के गूखल धाम सुसाइटी से एक खबर सामने आ रही है जो हम बैंक के रेटाइट पिता और उसके पुत्रों को सुसाइटी मालिकों ने बंदख बनाय जाने का मामला सामने आया है जिसके बाद बैंक कर्मी ने पुलिस को सुचना दी सुचन का कहना है कि इस पूरे मामले की जांच की जा रहे है जाच के बाद पर धानी करवाई की जाएगी साथ ही बताय की रिटायर्ड गाइंक कर्मी लोकेश शर्मा ने अर्विंद पांडे और मनुद पांडे पर पॉपर्टी वबाद में धुकधड़ी की शिकायद दर्स कराई है गत्रोज जब लोकेश शर्मा अपने बेटी ये शर्मा के साथ गूकल धाम सुसाइटी में अपनी पॉपर्टी चेक करने गए तो गाड़ी से लोटते समय उन्हें बंधक बनाते हुए सुसाइटी मालिक ने गाड़ की मादम से गेट बंध करा दिया जबरान फर्यादी टैंक करनी अपने मोबाइल से आरूपियों के लगतार बीडियों बनाखर बाइरल करते रहे और मामले की सुचना पुलिस को भी दी इसके बाद मागे पहुंची पुलिस ने बैंक करनी और उनके बीटी को बिलडर की कबजी से मुक्त कराया SSP ने अब इस मामले में जांस के बाद बैदाने करवाई की बात कही है और उसमें उनके ब्यानों के अदार पे अग्रिम करवाई की जा